Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम बात करेंगे गंगा नदी में मिलने वाली dolphin के बारे में, जिसे हम gangetic dolphin बोलते हैं। उसके लिए भारत में safari शुरू की गई है छः सिटीज़ में। तो इस वीडियो में हम एक तो ganga safari के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट gangetic dolphin कंजर्वेशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आज दो क्वेश्चंस के साथ स्टार्ट करूंगा, आपको आंसर कमेंट में लिखना है और आंसर मैं आपको वीडियो के दौरान बता भी दूंगा। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत की पहली dolphin ऑब्जर्वेटरी ये कौन से राज्य में बन रही है? Dolphin ऑब्जर्वेटरी जैसा नाम से पता चल रहा है, एक ऐसा विशेष स्थान होगा जहां से आप dolphin को वॉच कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो ये कौन से स्टेट में बन रहा है भारत का पहला dolphin observatory? Madhya Pradesh, Bihar, UP या गुजरात? और दूसरा क्वेश्चन है कि भारत में एक ही नदी है जिसमें इंडस river dolphin मिलती है, वो नदी कौन सी है? इंडस river dolphin भारत में कौन सी नदी में पाई जाती है? चलिए अब हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। अभी-अभी, अ, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने Project Dolphin भी लॉन्च किया था कुछ एक महीने पहले, जिससे हम गंगा नदी में पाने, पाई जाने वाली जो dolphin है हम उसको बचा सकें, उसका संरक्षण कर सकें, उसको कंजर्व कर सकें। ऐसा माना जाता है भारत में लगभग सैंतीस सौ gangetic river dolphin है। ये ज़्यादातर बिहार, यूपी और असम में पाई जाती हैं। ज़्यादातर बिहार, यूपी और असम में। टोटल इनकी संख्या है लगभग सैंतीस सौ। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता हूं कि भारत में मिलने वाली जो dolphin है यानी gangetic dolphin और जो दूसरे कंट्रीज में dolphin मिलती है जैसे फॉर एग्जांपल यूरोपियन dolphin, इनमें फ़र्क क्या होता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, ये है जो इंडिया में मिलती है gangetic dolphin और ये है जो यूरोप में मिलती है। एक बहुत बड़ा फ़र्क आप देखेंगे कि, अ, जो gangetic dolphin है उसका जो आगे ये स्नाउट है ये काफ़ी प्रोट्रूडेड है, यानी जो एक ये चोंच टाइप एक आकृति निकली हुई है आगे, जो कि यूरोपियन dolphins में नहीं पाई जाती। और ये जो चोंच निकली हुई है जिसको स्नाउट बोलते हैं, इसमें दांत लगे हुए हैं काफ़ी, और इन्हीं दांत की वजह से ये अपना शिकार करती है। तो ज़्यादातर ये जो छोटे इनवर्टिब्रेट्स हैं और मछलियां हैं उन्हें खाती है जो gangetic dolphin है। और gangetic dolphin जो होती है वो ब्लाइंड होती है, यानी वो देख नहीं सकती, ठीक है, वो देख नहीं सकती, ये भी याद रखिए। और इसकी जो एक गर्दन है ये काफ़ी लचीली होती है, काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी मदद से ये पानी में मुड़ के आसानी से मछलियों को पकड़ सकती है। तो इसका एक स्नाउट होता है और उसमें टीथ लगे हुए होते हैं। लेकिन यूरोपियन dolphins जो हैं उनमें ऐसा कोई स्नाउट हमें कोई बहुत ज़्यादा प्रोट्रूडेड देखने को नहीं मिलता, तो इसलिए ये काफ़ी आसानी से पहचानी जाती हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये स्नाउट काफ़ी ईजिली विजिबल है यहाँ पे भी। तो गंगा नदी में पाई जाने वाली dolphin इसलिए आप काफ़ी आसानी से पहचान सकते हैं।
इसके बारे में थोड़ा और जानते हैं। इसका जो IUCN स्टेटस है वो है एंडेंजर्ड। IUCN एक संस्था है, International Union for Conservation of Nature, जो अपनी रेड डेटा बुक में जो भी खतरे में होते हैं एनिमल्स और प्लांट्स उनको रखता है और उन्हें कई कैटेगरीज में डिवाइड करता है, जैसे एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। एंडेंजर्ड मतलब होता है जो विलुप्त प्राय है, यानी अगर हमने ध्यान नहीं दिया तो ये फिर घोर रूप से विलुप्त प्राय हो जाएगी, यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड हो जाएगी और फाइनली फिर विलुप्त हो जाएगी, यानी एक्सटिंक्ट हो जाएगी। यानी हमें इस पर काफ़ी ध्यान देना है क्योंकि ऑलरेडी ये विलुप्त प्राय है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है प्लाटानिस्टा गंगेटिका। प्लाटानिस्टा गंगेटिका। जब भी हम साइंटिफिक नाम लिखते हैं तो पहला वाला नाम हमें बताता है जीनस, यानी जेनेरिक नेम होता है, और दूसरे वाला प्रजाति बताता है, यानी कि स्पीशीज बताता है। एक वैज्ञानिक थे कार्ल वॉन लीनियस, उन्होंने इसको दिया था। किसी भी एनिमल को या, या प्लांट को लिखने का जो ये तरीका है इसको हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर भी बोलते हैं, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। gangetic dolphin Bharat का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। सन 2009 में उस वक्त के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने इसके संरक्षण पर ध्यान आकर्षित करवाने के लिए gangetic dolphin को भारत का नेशनल एक्वेटिक एनिमल डिक्लेयर किया था। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ये dolphin होती हैं ये सिर्फ फ्रेश वाटर में मिलती हैं, ठीक है, ये मैरीन वाटर में नहीं मिलती, यानी समुद्री पानी में नहीं मिलती, ये सिर्फ जिसे बोलते हैं फ्रेश वाटर या मीठा पानी उसमें मिलती हैं। ये ब्लाइंड होती हैं और अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स जनरेट करके अपने शिकार को पकड़ती हैं। ये भी एक बहुत अलग बात है, इनकी बहुत अलग विशेषता है कि ये मछलियों को पकड़ती हैं अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स को जनरेट कर कर। और क्या dolphin खुद मछलियां होती हैं? नहीं, dolphin जो है ये मैमल होती हैं, यानी कि स्तनधारी जीवों में इनकी गिनती होती है, मछलियां ये नहीं होती हैं, ये मैमल्स होती हैं। और भारत की सरकार ने इन्हें मैक्सिमम प्रोटेक्शन दिया हुआ है। जो Indian wild life protection act है 1972 का, उसमें जो पहली सूची है शेड्यूल 1, उसमें इन्हें रखा हुआ है। इसका मतलब इन्हें मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी हुई है। अब भारत में national mission for clean Ganga, national mission for clean Ganga ने safari स्टार्ट करी है 6 जगह पे भारत में। तो इन 6 में से 4 जगह है यूपी में, एक है बिहार में और एक है वेस्ट बंगाल में। तो पहले देखते हैं यूपी में safari कहाँ स्टार्ट हुई है। safari मतलब कुछ नहीं होता, safari मतलब होता है जब आप एक जानवर के नज़दीक जाते हैं, उसके हैबिटेट के पास जाते हैं और उसको ऑब्जर्व करते हैं, तो उसे safari बोलते हैं। तो इसका नाम रखा है Dolphin Jalaj safari. ये इन जगह पे स्टार्ट की गई है। जैसे यूपी की बात करें तो बिजनौर, ब्रजघाट, ये ब्रजघाट जो है ये हापुड़ में है, आपने गढ़मुक्तेश्वर सुना होगा। प्रयागराज, वाराणसी, ये है यूपी में। फिर बिहार में है कहलगांव, कहलगांव जो है ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, और वेस्ट बंगाल में है बांडेल जो कि हुगली डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो dolphin जो है gangetic dolphin, वो पाई कहाँ पे जाती हैं? वो मेनली दो रिवर सिस्टम में पाई जाती हैं। ये दो रिवर सिस्टम कौन से हैं? सबसे पहले तो है गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना रिवर सिस्टम। आप जानते हैं गंगा नदी जो है वो पद्मा बन के बांग्लादेश में जाती है, जहां वो ब्रह्मपुत्रा से मिलती है और फिर ये मेघना डेल्टा बनाकर सुंदरबन डेल्टा जो बनता है वो फैलता है। तो एक तो ये गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना सिस्टम में मिलती है और दूसरी है कर्नाफुली और संगू रिवर सिस्टम। कर्नाफुली नदी बांग्लादेश की है, चितागोंग में बहती है, और संगू नदी जो है म्यांमार और बांग्लादेश में बहती है। तो ये दो जगह पे पाई जाती हैं, एक तो गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना सिस्टम और एक कर्नाफुली और संगू रिवर सिस्टम। भारत में ये मेनली गंगा नदी में ही मिलती है, लेकिन कुछ कुछ गंगा की ट्रिब्यूटरीज में भी कई बार दिख जाती है, ठीक है, जैसे यमुना में कई बार दिख जाती है, लेकिन मेनली गंगा में ही ये पाई जाती है। अब safari का फायदा भी होता है। कई कई लोग कहते हैं कि safari की वजह से नुकसान होता है क्योंकि जो पर्यटक हैं वो आकर जो वन्य जीव हैं या जो जंतु हैं उन्हें परेशान करते हैं। ऐसा नहीं है। safari की वजह से फ़ायदा होता है, कमर्शियल एक्टिविटी बढ़ती है, रोज़गार बढ़ता है, और जब पैसा आता है तो उससे फिर जानवरों के संरक्षण के जो प्रयास हैं उन्हें भी बल मिलता है। तो ये आप पहले तो सारी जगह के नाम अच्छे से याद कर लीजिए। बिजनौर, ब्रजघाट, प्रयागराज और वाराणसी यूपी में, कहलगांव बिहार में और बांडेल वेस्ट बंगाल में। अब ये जो यूपी है, यूपी में हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। जिस जगह पे safari शुरू की गई है उस जगह को बोलते हैं हैदरपुर वेटलैंड। हैदरपुर वेटलैंड यानी कि वेटलैंड मतलब आर्द्र भूमि, जो गीले इलाके होते हैं वेटलैंड, तो मार्शेज वगैरह ये सब वेटलैंड में आते हैं। तो हैदरपुर वेटलैंड जो है ये हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट है और हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी काफ़ी बड़ी है। इनफैक्ट यूपी के पांच जिलों में फैली हुई है ये, बिजनौर, अमरोहा, मेरठ, मुजफ्फरनगर और हापुड़। तो यहाँ पे ये safari स्टार्ट की गई है और बाकी जगह पे भी धीरे धीरे ये स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा एक कैंपेन और स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है my ganga my dolphin. ये यूपी में शुरू किया गया है। इसमें जो बिजनौर से लेके नरोड़ा तक का जो इलाका है जहाँ पे काफ़ी dolphin देखी जाती हैं, ये लगभग 250 किलोमीटर का गंगा नदी का आ, गंगा नदी का स्ट्रेच है, 250 किलोमीटर। इसमें हम काउंटिंग करेंगे कि हमारी जो dolphin है उनकी हम गणना करेंगे, उनका सेंसस करेंगे, गिनेंगे कि यूपी में कितनी है बिजनौर से नरोड़ा। नरोड़ा वही जगह है जहां पे यूपी में एटॉमिक पावर प्लांट भी है। उसके अलावा ये जो safari होगी इसमें जो वॉलंटियर करेंगे लोग उन्हें गंगा प्रहरी, गंगा प्रहरी कहा जा रहा है। वो टूरिस्ट को ले जाएंगे बोट पर और फिर वो dolphin को दिखाने की कोशिश टूरिस्ट को करेंगे। इतना ही नहीं, ये वो इलाका भी है जहाँ पे घड़ियाल भी मिलते हैं। घड़ियाल एक स्पेशल तरह का मगरमच्छ होता है जो गंगा नदी में पाया जाता है। कई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी हैं भारत में घड़ियाल को देखने के लिए, जैसे कैन घड़ियाल या सोन घड़ियाल जो मध्य प्रदेश में है। तो जो dolphin है ये इसे नुकसान किस चीज़ से है देखिए, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, हम dolphin को इतना क्यों बचाना चाहते हैं। देखिए, सबसे पहला रीजन ये है कि dolphin जो है वो इंडिकेटर स्पीशीज है। इंडिकेटर स्पीशी मतलब ये होता है अगर पानी है तो वो बताएगी कि पानी पॉल्यूटेड है या नहीं है, वो इंडिकेट करेगी। क्योंकि अगर पानी पॉल्यूटेड है तो वहां पे dolphin नहीं मिलेगी, क्योंकि ये सिर्फ फ्रेश वाटर में रहती है, तो ये इंडिकेटर स्पीशी है। दूसरा, ये मछलियों को खाती है, तो ये एक तरह से जो टॉप इकोसिस्टम ऑक्यूपाई करती है, ठीक है, top of the food chain पे रहती है। अगर मान लीजिए dolphin की संख्या बहुत कम हो जाएगी तो जो फिर मछलियां वगैरह हैं उनकी संख्या बढ़ जाएगी और हमारा फिर जो जलीय संतुलन है वो बिगड़ जाएगा। तो हमेशा जो टॉप पे फूड चेन में स्पीशी होती है हमें उसको बचाने के लिए मैक्सिमम एफर्ट करना पड़ता है। इसको खतरा किस चीज़ से है? कई शिकार किया जाता है, डायरेक्ट किलिंग की जाती है, कई लोग इसका भोजन करते हैं और इसका जो हैबिटेट है, जो आवास है, वो भी बिखर रहा है क्योंकि कई सारे बांध बन रहे हैं, बैरेज बन रहे हैं, बहुत ज़्यादा फिशिंग की वजह से भी ये खतरे में है। कई बार जो फिशिंग के नेट्स होते हैं उनमें भी ये फंस जाती है, उस वजह से भी जो गोस्ट नेट बोलते हैं, कई बार मछुआरे जो हैं अपने नेट मछली पकड़ के वहीं पे डंप कर देते हैं समुद्र में, नदियों में, तो उसकी वजह से भी ये होता है, या फिर एक्सेसिव सिल्टिंग या सैंड माइनिंग की वजह से भी ये खतरे में है। और हम इसको ज़रूर बचा सकते हैं क्योंकि ऐसा देखा गया है यूरोप में एक नदी बहती है जिसको बोलते हैं राइन। ये नदी स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, जर्मनी कई सारे कंट्रीज़ में बहती है। तो हमने राइन एक्शन प्लान बनाया था काफ़ी पहले और उन्होंने एक मछली होती है सैल्मन, ये भी एक इंडिकेटर स्पीशी है, इसको बचाने में ये सफल रहे। तो अगर विदेश में ऐसा हो सकता है तो हम इंडिया में भी जो gangetic dolphin है हम उसे बचा सकते हैं। भारत में अभी एक ही सेंचुरी है, dolphin सेंचुरी, वो है विक्रमशिला gangetic dolphin सेंचुरी जो बिहार के भागलपुर में है, जहां पे इनका संरक्षण किया जाता है। वीडियो खत्म करने से पहले जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे थे उनके आपको आंसर दे देता, दे देता हूं। भारत की पहली dolphin ऑब्जर्वेटरी ये बिहार में बन रही है, भागलपुर में। और जो इंडस river dolphin है, वैसे तो ये पाकिस्तान में पाई जाती है इंडस नदी में, लेकिन इंडिया में ब्यास नदी में पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी ब्यास। सो ये था हमारा वीडियो। I hope आपने आपने इसमें कुछ नया सीखा होगा और आपको समझ में आया होगा कि dolphin को बचाना इतना आवश्यक क्यों है, gangetic dolphin किस तरह से अलग है, कहाँ कहाँ पाई जाती है, और ये जो safari है ये एक dolphin को बचाने में जो संरक्षण कार्य हैं उनमें आगे कैसे उसको बढ़ाएगी। Thank you for watching StudyIQ.